वैसे तो आप सभी को ये अच्छे से पता होगा कि हर देश का अपना बॉर्डर होता है। इन सिमाओं को बनाने की पीछे कोई इतिहास, कोई युद्ध या कोई अन्य कारण हो सकता है। अक्सर ये सिमाओं विवादों का कारण भी वनती हैं और सदियों तक इनका विवाद चलता ही रहता है। भारत और पाकिस्तान के बीच सिमाओं विवाद काफी पुराना है। अक्सर पाकिस्तान भारत की सेना में गुस्पैट करने की कोशिश करता रहता है। भारत और पाकिस्तान दोनों देशों के बीच जम्मू कश्मीर में हमीसा तनाव बना रहता है। औ पारत और पाकिस्तान के अलग-अलग होने के बार से ही जम्मू कश्मीर दोनों ही देशों के लिए सबसे बिवादित बिशय है और अक्सर इससे जुड़ी हुई खवरे आपको टीवी चैनलों उपर देखने को मिल जाती हैं। आपको कई बार एलोसी का नाम भी सुनने को मिलता है। इसलिए जाहिर सी बात है कि बहुत सारे लोगों को इसके बारे में पता होगा। लेकिन कुछ लोगों को एलोसी क्या है, एलोसी की फुल फॉर्म क्या है, इसके जानकारी नहीं होती। इसलिए आज हम आपको एलोसी क्य है इससे जुड़ी सभी जानकारी शेयर करने वाले हैं तो वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है इसलिए वीडियो में अंत तक बने रहें जानते हैं एलोसी का इतिहास क्या है दरसल भारत की आजादी के बाद भारत और पाकिस्तान अलग-अलग देश बने और उस समय र दस्ताव लाया गया कि जो रियासत जिस देश के साथ जाना चाहती है या जा सकती है और जो इनमें से किसी भी देश के साथ नहीं रहना चाहती वह अपने आपको एक अलग देश बना सकती है इस तरह पूरे देश का बटवारा किया गया लेकिन उस समय जम्मू कश्मीर के म पाकिस्तान में लाना चाहता था लेकिन महराजा हरी सिंग दोनों देशों में से किसी भी देश के साथ जाने को तयान नहीं थे और वह अपनी फैसले पर कायम रहे इसी दोरान पाकिस्तान ने जम्मु कश्मीर को अपने साथ मिलने के लिए ताकत का इस्तवाल किया और पाकिस सेने की मदत मागी और जम्मू कश्मीर को भारत के साथ जोड़ने का फैसला लिया इसके बाद दूसरे रियासतों की तरह ही उसने भारत के साथ जम्मू कश्मीर के विलाय करने पर हस्ताक्षर किये जिसके बाद अब जम्मू कश्मीर भारत का अभिन अंग बन चुका था फिर भारत्य सेना एर भिमानों के द्वारा जम्मू कश्मीर बहुची और उसके कुछ दिनों बाद ही जम्मू कश्मीर से पाकिस्तान सेना को खदेर दिया उस समय भारत के पहले प्रधार मंत्री जवाहलाल नहरू ने इस मुद्दे को लेकर संयुक्त रास्ट में पहुँच गए और जर्म संग्रा की बात कह दी लेकिन यह जवाहलाल नहरू की सबसे बड़ी गल्ती मानी जाती है क्योंकि भारत पूरे कश्मीर से पाकिस्तान सेना और कबालियों को खदेरने वाला था पंडित नहरू के ऐसा करने के बाद 5 जनवरी 1949 को सीज़ फायर का ऐलान कर दिया गया जिसके अनुसार जो सेना उस समय जिस हिस्से में थी उसे ही युद्ध की विराम नेखा मान लिया गया जिसे लोसी कहते है भारत और पाकिस्तान के बीच सीज़ फायर का ऐलान के बाद दोनों देशों के बीच एक लाइन बन गई इसे लोसी कहते हैं लोसी यानि लाइन ओफ कंट्रोल जिसे हिंदी में नियंतर रेखा भी कहा जाता है युद्ध विराम के बाद जो हिस्सा पाकिस्तान सीना के पास था उसे आज P.O.K. यानि पाकिस्तान आक्योपाइट कश्मीर के नाम से जाना जाता है भारत और पाकिस्तान के बीच खिची गए नियंतर रेखा 740 किलो मीटर लंबी है जो दोनों देशों के बीच सबसे बड़ा विवादित विशा है L.O.C. को आप युद्ध विराम रेखा भी कह सकते हैं जहां दोनों देशों के सीना एक दूसरे के आमने सामने है इसलिए यहाँ पर हमेशा दोनों देशों के वेज युद्ध की इस्तती बनी रहती है हम उमीद करते हैं कि अब आप समझ गए होंगे कि L.O.C. क्या होता है वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले